नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के 22 जिलों की सुखाड़ का समीक्षा बैठक आज। Jharkhand के 22 जिलों के एक सौ चौवन प्रखंडों में सुखाड़ की स्थिति है। राज्य सरकार के कृषि निदेशालय ने वर्ष 2022 खरीफ मौसम में राज्य में अल्पवृष्टि से उत्पन्न सुखाड़ की स्थिति के संदर्भ में रिपोर्ट तैयार की है। यह रिपोर्ट कृषि विभाग के सचिव को भेजी गई है। रिपोर्ट की शनिवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन समीक्षा करेंगे। कृषि विभाग तथा आपदा प्रबंधन विभाग के साथ बैठक करेंगे। बता दें, किसानों को राहत देने और राज्य को वित्तीय सहयोग देने की मांग के साथ केंद्र को रिपोर्ट भेजी जाएगी। रिपोर्ट मिलने के बाद भारत सरकार की एक टीम Jharkhand आएगी और सुखाड़ प्रभावित कुछ जिलों, प्रखंडों और गांव का निरीक्षण करेगी। टीम लौटकर अपनी रिपोर्ट केंद्र सरकार को देगी। फिर सुखाड़ की घोषणा के बाद आगे की कार्रवाई होगी। बता दें, कृषि निदेशालय ने कृषि विभाग को भेजी गई रिपोर्ट में कहा है कि सुखाड़ की स्थिति के संदर्भ में आपदा सचिव की ओर से आहूत बैठक में निर्देश दिया गया था। करंट लगने से हाथी की मौत, डर से गांव वाले करने लगे पूजा। Jharkhand के डिम्बू जर्दा पंचायत के एक धान के खेत में करंट लगने से एक हाथी की मौत हो गई है। घटना गुरुवार की रात की लगभग 12 बजे की है। मिली जानकारी के अनुसार हाथियों का झुंड कई दिनों से गांव के आसपास डेरा जमाए हुए थे। गुरुवार की रात 11 बजे तीन हाथियों के झुंड ने एक घर का दरवाजा तोड़ दिया। इसके बाद देर रात भ्रमण के दौरान हाथी डोमन महतो के खेत में धान की फसल खाने पहुंचे, जहां खेत के बीच में झूल रहे ग्यारह हजार वोल्ट बिजली के तार की चपेट में एक हाथी आ गया। बिजली विभाग की लापरवाही से बिजली का तार जमीन से सिर्फ आठ फीट की ऊंचाई पर झूल रहा है। गांव वालों ने हाथी की मौत की सूचना सुबह वन विभाग को दी। वन विभाग की टीम रेंजर अमरनाथ भगत के नेतृत्व में घटनास्थल पर पहुंची और हाथी के शव को कब्जे में ले लिया। छठ पूजा में अर्घ देने का समय जारी। Jharkhand में छठ पूजा को Ranchi मौसम केंद्र ने विशेष छठ बुलेटिन जारी किया है। महापर्व छठ में 30 अक्टूबर को सूर्यास्त के समय अचलगामी भगवान भास्कर और 31 अक्टूबर को उदयमान सूर्य को अर्घ देने में व्रती को सुविधा हो सके, इसके लिए मौसम पूर्वानुमान जारी किया गया है, जिसमें सभी जिलों में सूर्यास्त और सूर्योदय का समय दिया गया है। बता दें, Ranchi मौसम केंद्र के अनुसार महापर्व छठ के दौरान पूरे Jharkhand में सुबह में कोहरा या धुंध के बाद आसमान मुख्य रूप से साफ रहेगा। वहीं 30 और 31 अक्टूबर को राज्य में न्यूनतम तापमान 13 से 18 डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा। बता दें, बोकारो में सूर्यास्त पाँच बजकर आठ मिनट पर, वहीं सूर्योदय पाँच बजकर इक्यावन मिनट पर, चतरा में पाँच बजकर तेरह मिनट पर और सूर्यास्त पाँच बजकर छप्पन मिनट पर होना है।
हृदय रोग से पीड़ित मरीजों को Jharkhand सरकार राजकोट में कराएगी निःशुल्क इलाज। हृदय रोग से पीड़ित नवजात और पैंसठ वर्ष से कम उम्र के वयस्कों के लिए राहत भरी खबर है। बता दें, श्री साई अस्पताल राजकोट और Jharkhand सरकार के सहयोग से राज्य में चौदह सौ हृदय रोगियों की खोज शुरू हो गई है। इसे लेकर स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने धनबाद सहित राज्य के तमाम जिलों के सिविल सर्जन को पत्र लिखकर निर्देश दिया है। हर जिले को इलाज के लिए मरीजों को चिन्हित करने को भी लक्ष्य निर्धारित किया गया है। बता दें, धनबाद सिविल सर्जन को हृदय रोग से पीड़ित पचहत्तर उन लोगों को कैंप में लाने को कहा गया है। यह मेगा कैंप रिम्स Ranchi के परिसर में चार, पाँच और छः नवंबर को आयोजित किया जा रहा है। चिंतन शिविर में वित्त मंत्री ने केंद्र से मांगी मदद। गृह मंत्री अमित शाह द्वारा देश भर की विधि व्यवस्था, आंतरिक सुरक्षा को लेकर सूरजकुंड में बुलाए गए चिंतन शिविर में वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने Jharkhand का प्रतिनिधित्व करते हुए विधि व्यवस्था का दुरुस्त करने के लिए केंद्र सरकार के समक्ष राज्य के लिए सहायता मांगी। राज्य सरकार ने नक्सल के खिलाफ अभियान में तेजी लाने के लिए केंद्रीय अर्धसैनिक बल की एक बटालियन की मांग भी की है। वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने चिंतन शिविर में कहा है कि राज्य को विकसित करने व नक्सल मुक्त करने के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। राज्य सरकार नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में सड़क, बिजली, स्वास्थ्य, शिक्षा और विकास कार्यों में विशेष जोर दिया है। डॉक्टर उरांव ने कहा है कि जनवरी 2020 से 31 मार्च 2022 के बीच 25 नए फॉरवर्ड कैंप स्थापित किए गए हैं। विकास गति को तेजी देने के लिए अप्रैल 2022 से अब तक 15 कोर एरिया में फॉरवर्ड कैंप बनाए गए। वित्त मंत्री ने बताया कि राज्य सरकार के तंत्र केंद्रीय एजेंसी से मिलकर उग्रवाद के ऑक्सीजन यानी फंडिंग को भी रोकने का काम किया है। नक्सली दिनेश गोप की दोनों पत्नियां जेल में कर रहे छठ महापर्व। बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा होटवार में पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप की दो पत्नियां हीरा देवी व शकुंतला देवी सहित सात कैदी छठ महापर्व कर रहे हैं, जिसमें छह महिला व एक पुरुष कैदी शामिल है। दिनेश गोप की पत्नी हीरा देवी और शकुंतला देवी के अलावा छठ पूजा करने वालों में सितारा देवी जो पलामू निवासी हैं शामिल हैं। मालूम हो कि दिनेश गोप की दोनों पत्नियां एनआईए मामले में विचाराधीन बंदी हैं, जबकि तीन महिला कैदी सितारा देवी, गुड्डी देवी और शिखा देवी आजीवन कारावास तथा संतोषी देवी दस साल की सजा काट रही हैं। वहीं एक पुरुष कैदी कृष्णदेव महतो छठ कर रहा है, वह भी आजीवन कारावास की सजा काट रहा है। देवघर का ऐसा गांव जहां पूरा गांव साथ मनाते हैं छठ महापर्व, खरना पर 500 लोगों का बन रहा प्रसाद। सूर्य उपासना के महापर्व छठ की शुरुआत शुक्रवार को नहाय खाय के साथ शुरू हुई है। बता दें, देवघर में एक ऐसा गांव है जहां सामूहिक छठ महापर्व मनाया जाता है। पूजा में गांव के करीब 60 परिवारों के 500 सदस्य शामिल होते हैं। आज 29 अक्टूबर को खरना को लेकर यहां खास तैयारी चल रही है। छठ व्रती शाम में खरना पूजा करेंगी, फिर खीर के प्रसाद का वितरण होगा। इसके लिए दो क्विंटल से अधिक दूध की खीर तैयार की जा रही है। देवघर प्रखंड के घोरलास गांव में सालों से पीढ़ी दर पीढ़ी यही परंपरा चलती आ रही है। पूरा गांव एक जगह छठ मनाता है। जो लोग बाहर रहते हैं और छठ के लिए गांव लौटते हैं वो भी इसमें शामिल होते हैं।
रघुवर और सरजू के समर्थकों के बीच जमकर चले लात घूसे। Jharkhand के पूर्व सीएम रघुवर दास और Jharkhand के पूर्व मंत्री सह विधायक सरजू राय दोनों के समर्थकों के बीच जमकर मारपीट हुई। दोनों समर्थकों के बीच सूर्य मंदिर परिसर में जमकर लात घूसे चले और एक दूसरे के ऊपर कुर्सी भी फेंका फेंकी किया गया। इतना ही नहीं, दोनों के समर्थकों ने दौड़ा दौड़ा कर एक दूसरे के समर्थकों को पीटा। घटना के बाद विधायक सरजू राय के समर्थक गुट ने थाना पहुंचकर मामला दर्ज कराया। पुलिस ने घायलों को इलाज के लिए जमशेदपुर के एमजीएम हॉस्पिटल भेजा है। बता दें, जमशेदपुर में छठ पूजा को लेकर सूर्य मंदिर परिसर में सरजू राय और रघुवर दास के समर्थकों के बीच तानातानी हुई थी। मामला इतना बढ़ गया कि दोनों पक्षों के बीच लात घूसे चलने पड़े। Jharkhand में छठ के दिन का मौसम। Jharkhand में छठ महापर्व की वजह से वातावरण भक्तिमय और उल्लासपूर्ण हो गया है। खरना के अगले दिन छठ व्रती 30 अक्टूबर को शाम में भगवान भास्कर को अर्घ देंगे। वहीं 31 अक्टूबर को सुबह सुबह उगते सूरज को अर्घ देने के साथ छठ महापर्व का समापन हो जाएगा। इसलिए लोग जानना चाहते हैं कि छठ के दिन का मौसम कैसा होगा। बता दें, Ranchi स्थित मौसम केंद्र के मुताबिक Jharkhand में 30 और 31 अक्टूबर को सुबह धुंध या कोहरा छाया रहेगा। हालांकि बाद में आसमान साफ हो जाएगा। दिन में मौसम शुष्क रहेगा। राजधानी Ranchi में 30 अक्टूबर को सूर्योदय सुबह पाँच बजकर तिरपन मिनट पर होगा, जबकि सूर्यास्त का समय पाँच बजकर बारह मिनट पर बताया गया है। Jharkhand के कई मामले केंद्र के पास लंबित। केंद्र के पास कोयला से लेकर रेल जैसी परियोजनाओं के मामले लंबित हैं। इनका समाधान करने की Jharkhand सरकार ने मांग की है। पिछले दिनों नीति आयोग के उपाध्यक्ष के साथ हुई बैठक में भी ये मामले रखे गए, जिसमें बकाया भी शामिल है। राज्य सरकार ने जीएसटी कंपनसेशन के रूप में 1880 करोड़ रुपए बकाया देने की मांग की है। वहीं कोयला कंपनियों द्वारा राज्य में तिरपन हजार एकड़ जमीन का इस्तेमाल किया जाता है। इसके एवज में बतौर टैक्स आठ हजार करोड़ रुपए की मांग की गई। दूसरी ओर वास्ट कोल पर भी रॉयल्टी के रूप में बाईस हजार करोड़ रुपए की मांग की गई है। इसके अलावा भी ऊर्जा मंत्रालय, जल शक्ति मंत्रालय, रेल मंत्रालय और ग्रामीण विकास मंत्रालय के पास राज्य सरकार के कई प्रस्ताव लंबित है, जिनकी मंजूरी का इंतजार है। इन मामलों में नीति आयोग से हस्तक्षेप का आग्रह किया गया है। मेदिनीनगर में भीख मांगकर छठ करने की परंपरा पर हुई शर्मसार। पलामू के मेदिनीनगर में छठ करने की बहुत पुरानी परंपरा है। छठ करने के लिए लोग कई उपाय करते हैं। जिनके पास सामर्थ्य नहीं होता है वे भीख मांगकर पूजा करते हैं। लंबे समय से यह परंपरा चली आ रही है, पर इस बार मेदिनीनगर में यह परंपरा को शर्मसार कर दिया गया। बता दें, पूजन सामग्री बांटने वालों भी सर पर हाथ रख लिए। स्थिति ऐसी बन गई कि लोग लकड़ी, सूप, फल, साड़ी और अगरबत्ती तक के लिए आपस में भिड़ गए। इस वजह से जहां पूजन सामग्री बांटने वालों को परेशानी हुई, वहीं जिन्हें वास्तव में पूजा करने के लिए पूजन सामग्री की जरूरत थी वे निराश हो गए। बता दें, Palamu chamber of commerce and industries की ओर से शिवजी मैदान में पिछले कई वर्षों से पूजन सामग्री वितरण शिविर लगाया जाता है। इस वर्ष भी इसे सफल बनाने के लिए पहले से प्रचार किया जा रहा था।
इसलिए यहाँ हजारों की संख्या में लोग पहुँच गए। सभी लोग धक्का मुक्की करके पहले लेकर फिर से दोबारा लाइन लग रहे थे। जब कुछ देर बाद चैम्बर के लोगों को यह एहसास हुआ तो लाइन लगाया गया, पर उसमें भी कई लोगों ने बाजी मार ली और ज़रूरतमंद खड़े रह गए। टाटा स्टील में नौकरी का अवसर। Tata steel down stream product limited में आईटीआई और डिप्लोमा होल्डर के लिए बहाली निकली है। चयनित आवेदक छः महीने के लिए जूनियर एसोसिएट के रूप में कंपनी के पेरोल में बहाल किए जाएंगे। छः महीने पूरे होने और संतोषजनक प्रदर्शन पर उन्हें जूनियर एसोसिएट एक ए के रूप में छः महीने के अवधि के लिए परिवीक्षा पर अस्थायी रोजगार की पेशकश की जाएगी। वहीं तीन वर्ष से अधिक समय से कंपनी में कार्यरत ठेका कर्मियों को भी इसमें शामिल होने का मौका मिलेगा। अभ्यर्थियों से पाँच नवंबर तक आवेदन आमंत्रित किया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.